Hello friends, hope you are doing well. Friends, आज हम बनाने जा रहे हैं पिज़्ज़ा। तो पिज़्ज़ा हम घर पे कैसे बना सकते हैं वो भी हम बिल्कुल ओवन के बिना बनाएंगे। और ओवन के बिना हम घर पे बिल्कुल तवे पे पिज़्ज़ा कैसे बना सकते हैं बिल्कुल बाहर जैसा, वो मैं आज आप लोग के साथ में ये रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। तो एक बार आप घर पे ये बना के ट्राई ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। तो ये देखिए, चलिए अब बनाना स्टार्ट करते हैं। तो मैंने यहाँ पे कैप्सिकम और टमाटो को ले लिया है। मैं बाज़ार से एकदम फ्रेश टमाटो और कैप्सिकम लेके आई थी। तो ये देखिए, अभी मैं इसको वॉश कर ले रही हूँ। मैंने टमाटो और कैप्सिकम को वॉश कर लिया है। और हम जो पिज़्ज़ा की टॉपिंग बना रहे हैं, तो मैं इसमें हम जो कच्चे होते हैं, कच्चा ही मैं बनाने जा रही हूँ। वेज एक्चुअल में मैं दो टाइप के पिज़्ज़ा बनाती हूँ। वो टॉपिंग मैं घर पे भी बनाती हूँ, तो वो रेसिपी मैंने ऑलरेडी अपलोडेड है मेरी चैनल पे, तो आप देख सकते हैं। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ पिज़्ज़ा। तो देखिए, ये मैंने कैप्सिकम को ले लिया है और कैप्सिकम को मैं यहाँ पे कट कर ले रही हूँ। और कैप्सिकम के बीज को भी निकाल के यूज़ करना है दोस्तों। तो ये देखिए, मैंने कैप्सिकम के बीज को निकाल लिया है। और ये हमको कैप्सिकम जो है वो बहुत ही बारीक कट कर लेना है फ्रेंड्स। आप चाहे तो बड़े बड़े पीसेस में कट कर सकते हैं, लेकिन मैं एकदम बारीक कट करके यूज़ करती हूँ, तो ये बहुत ही टेस्टी लगता है फ्रेंड्स। तो ये देखिए, और खाने में भी आसानी <laughs> होती है दोस्तों। तो अभी ये देखिए, मैंने यहाँ पे ले लिया है प्याज, और प्याज को भी मैं बारीक पीसेस में कट कर ले रही हूँ। और आप देख सकते हैं मेरी आंखों में भी पानी आ रहा है, मतलब आप देख समझ ही सकते हैं कि किचन में हम प्याज काटेंगे तो ये पानी तो निकलेगा ही। तो ये देखिए, अभी मैं टमाटो को भी ले रही हूँ और टमाटो को भी मैं चॉप कर लूँगी। छोटे छोटे पीसेस में हमको चॉप कर लेना है। तो टमाटो को भी मैंने यहाँ पे बारीक कट कर लिया है। तो अभी सम सीज़न भी बहुत अच्छी चल रही है फ्रेंड्स विंटर की, तो प्याज कैप्सिकम सब अच्छा मिल रहा है फ्रेश फ्रेश। तो ये देखिए, मैंने कट करके तैयार कर लिया है अभी। तो ये देखिए, मैंने पिज़्ज़ा सामान भी ले लिया है। यो ये देखिए, मैंने पिज़्ज़ा बेस रेडीमेड यूज़ किया है। आप चाहें तो घर पे भी यूज़ कर, या घर पे भी बना सकते हैं। आ, उसकी रेसिपी में मैं जल्दी अपलोड करूँगी, आप चाहें तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा दोस्तों। तो ये देखिए, मैंने रेडीमेड पिज़्ज़ा बेस ले लिया है और अभी हम इसके ऊपर डाल देंगे पिज़्ज़ा सॉस। यहाँ पे मैं इंस्टेंट बना रही हूँ, मतलब जल्दी जल्दी बनाना था मुझे, इसलिए सारी चीज़ें मैंने यहाँ पे रेडीमेड यूज़ की है। तो पिज़्ज़ा सॉस भी है वो मैंने रेडीमेड यूज़ किया है, पर अगर आप चाहें तो घर पे पिज़्ज़ा सॉस बना सकते हैं। तो अगर आपको इसकी भी रेसिपी चाहिए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, मैं इसकी रेसिपी अपलोड करूँगी। तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने मोज़रेला चीज़ डाला है। आप चाहे तो नॉर्मल जो रेगुलर चीज़ आता है उसका भी यूज़ कर सकते हैं। और आगे हम यहाँ पे डाल देंगे, सारे वेजिटेबल्स डाल देंगे। आप चाहे तो इसके अंदर कॉर्न भी यूज़ कर सकते हैं, आप जी जो भी चाहे यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे सिर्फ कैप्सिकम, टोमेटो और प्याज का ही यूज़ कर रही हूँ। तो ये देखिए हमारा घर का ओवन तैयार है। तो यहाँ पे मैंने तवा ले लिया है और ऊपर ढकने का ये देखिए मैंने ले लिया है। तो घर पे हम अच्छे से बना सकते हैं। तो आप एक बार इस तरीके से पिज़्ज़ा बना के ट्राई ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। तो अभी मैंने पिज़्ज़ा जो है वो तवे पे अभी रख दिया है और मैं थोड़ा सा इसके अंदर ऑयल डाल दूँगी। आप चाहे तो बटर भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए मैं थोड़ा सा ही डाल रही हूँ, ज़्यादा नहीं डाल रही। और इसको हम ढक करके करीबन 10 से 15 मिनट तक रख देंगे। और ये देखिए दोस्तों, मुझे पिज़्ज़ा खाना नहीं था तो मैंने अलग से उत्तपा बना के तैयार किया है। मैंने रवा उत्तपा यहाँ पे बनाया था, तो रवे को जो है मैंने पानी में भिगो के रख दिया था 10 से 15 मिनट में, 15 मिनट तक। और ये देखिए उसके अंदर मैंने नमक डाल के जो बैटर को है वो पतला कर लिया था। अब मैं तवे के ऊपर ये बैटर को डाल रही हूँ और ये देखिए इसको तवे के ऊपर फैला लूँगी। यहाँ पे मैं सिर्फ ऑनियन उत्तपा बना रही हूँ। तो ये देखिए मैंने ऑनियन जो कट करके रखी थी, मतलब प्याज का, वो प्याज डाल दिया और थोड़ी सी धनिया डाल दी है। तो फ्रेंड्स आप एक बार ये जो उत्तपा है वो भी ट्राई कीजिएगा, बहुत ही इंस्टेंट है, जल्दी बट फटोफट से बन जाता है। अगर मुझे पिज़्ज़े खाने का मन नहीं है तो मैं तो यही करती हूँ। तो ये देखिए अभी मैंने यहाँ पे जो उत्तपा है उसको आगे पीछे पलट लिया है। हम दूसरी तरफ देख लेते हैं कि हमारा पिज़्ज़ा भी बन करके तैयार है कि नहीं। तो ये देखिए पूरा चीज़ मेल्ट होके तैयार हो चुका है, मतलब पिज़्ज़ा हमारा बनके तैयार हो चुका है। तो अभी मैं इसको कट कर लूँगी। एक्चुअल में मेरे घर पे पिज़्ज़ा कटर है, लेकिन मुझे तो मैं ऐसे ही प्रेफर करती हूँ कि ये जल्दी जल्दी से कट हो जाता है और पिज़्ज़ा कटर से हाथ कटने का भी मुझे तो डर लगता है, इसलिए मैं यहाँ पे देखिए मैं इसे ही कट कर ली और ऊपर से मैं प्रोसेस चीज़ यूज़ कर रही हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे प्रोसेस चीज़ है वो थोड़ा सा डाल दूँगी, तो मैंने डाल दिया है और फाइनली हमारा पिज़्ज़ा बनके तैयार है। तो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा फ्रेंड्स, और फैमिली फ्रेंड्स में शेयर करिएगा।